नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Nitish Kumar तो दावा करते हैं कि उनकी सरकार है और आगे भी रहेगी, लेकिन Nitish Kumar को उनके विधायक यहां पर झटका देते हुए नजर आ रहे हैं। Nitish Kumar के खिलाफ उतर रहे हैं, नि-, Nitish Kumar के खिलाफ बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन जहां विधायकों की बात की जा रही है, वहीं पर कई ऐसे मंत्री भी मौजूद हैं जो सीधे-सीधे तौर पर JDU में शामिल होने से इनकार करते हुए नजर आते हैं। JDU पार्टी से जुड़े हुए थे, लेकिन यहां पर Nitish Kumar की वजह से नाराज हो गए थे, जिसके बाद उन्होंने JDU पार्टी को छोड़ दिया था। NDA के दामन में वो आ गए थे, NDA के साथ आ गए थे। लेकिन जिस तरीके से देखा जा रहा है कि एक बार फिर से Nitish Kumar ने NDA के साथ हाथ मिला लिया है, तो उसके आधार पर यह कहा जा रहा था क्या नाराजगी दूर होती हुई नजर आएगी, क्या नाराजगी दूर होते हुए ये मंत्री फिर से JDU के साथ आते हुए दिखाई देंगे, जिसमें से नाम यहाँ पर Upendra Kushwaha का आता है। JDU के साथ थे, केंद्र में जगह पा चुके थे, JDU पार्टी के साथ कई बार आए, लेकिन दो बार JDU को छोड़ चुके हैं। तब जब Nitish Kumar NDA के साथ आए थे, तब Upendra Kushwaha ने Nitish Kumar का साथ छोड़ा था। उसके बाद यहां पर देखा गया कि एक और बार Nitish Kumar सिर्फ तेजस्वी यादव के चेहरे को आगे करना चाहते थे, तब भी यहां पर Upendra Kushwaha ने JDU पार्टी को छोड़ दिया था और उसके बाद अपनी ही पार्टी का गठन किया था। अपनी पार्टी को बनाते हुए यहां पर NDA के ऑफर को स्वीकार करते हुए भी नजर आए थे और NDA के साथ जुड़ गए थे। और उसके बाद Nitish Kumar के खिलाफ बयानबाजी करते हुए वो कई बार देखे गए, लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम था कि Nitish Kumar फिर से पाला पलटते हुए नजर आएंगे और NDA के साथ जाकर फिर से मिल जाएंगे। अब ऐसे में ये पूछा जा रहा है Upendra Kushwaha से, अगर यहाँ पर ऑफर किया जाता है या कहा जाता है कि आप दोबारा JDU में आ जाइए, तो क्या आप आते हुए नजर आएंगे? तो सीधे इनकार करते हुए दिखाई देते हैं, क्योंकि यहाँ पर बता दें कि उनका ये कहना है कि वो Nitish Kumar से यहाँ पर खफा ज़रूर है, लेकिन Nitish Kumar अब NDA में आ गए हैं तो उनका साथ देना ज़रूरी बन जाता है। अब यही देखना होगा कि क्या ये नाराज़गी क्या कोई बड़ी बगावत के रूप में भी देखी जा सकती है? क्या जो NDA के साथ इसलिए जुड़ गए थे क्योंकि Nitish Kumar की नीतियों से खफा थे, क्या अब NDA को छोड़ने पर मजबूर हो सकते हैं? क्या कुछ हो सकता है? क्या है आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।